कोरोना वारस के देश और राज में बढ़ते संक्रमन को लेकर सरकार चिंतित है और हर तरह से प्रयास रत है कि लोग घड़ों के अंदर रहें और सुरक्षित रहें सरकार एक और लॉक्डाउन को बढ़ा कर संक्रमन को खतम करने का हर संभा कोसिश कर रही है वहाई कुछ लोग इस वारस के संक्रमन को गंभीरता से नहीं ले रहे हैं और लगतार किसी ना किसी बहाने सडकों पर नजर आ रहे हैं जिससे इस वायरोस को रोकने में और इस चेन को तोडने में दिक्कत आ रही है। देर राथ हमारी टीम इस मामले की सचाई को देखने को निकली तो मामला बेहत गंभीर नजर आया। महीं पूलिस की टीम उन्हें समझाने पहुंची कि कोरोना बहुत गंभीर बिमारी है इसे तुम्हारे साथ साथ पूरे पडिवार में संकट उत्पन हो जाएगा इसलिए घर में रहने का निर्देश दिया गया है उन्होंने लोगों से अपील की कि क्रिप्या सरकार की बात मानिये ये आपके भले के लिए हैं जिससे आप बेवज़ा और समाज को बचा सके हैं मही समाज से जुने समाज सिमर बुद्ध जीवी लोगों ने भी कोरोना की गम भीरता के बारे में अपनी राय दी और कहा कि कुछ लोग तो सरकार की बातों को मान रहे हैं पर कुछ लोगों के कार निस्तिती बिकट होती जा रही है देरात मौके पर नामकुम थाना पहुंच कर सभी संदिग्दों को CHC नामकुम भेजा और सभी को हिदायत दी कि आप सभी घर के बाहर नहीं निकलेंगे और कोवीड-19 का ज्यांच रिपोर्ट थाने में आकर जमा कराएंगे और तमाम पूरे देश में देश की पूरे राज की सरकार लगे हुए हैं ताकि कोरोना जैसे हमारी से कम से कम हम बचे हमारे लोग को बचा पाए कुछ लोग तो इसकी गंभीरता को समझ रहे हैं कि कुछ लोग इसको मजाक के तोर पर ले रखा है कहीं कहीं बीच में सडक में या कहीं कहीं जिसे कल साम की ही घटना जो थी उसमें ये था कि कुछ लोग कोरोना का जो लोगडाउन है लोगडाउन के बाद भी लोग आये हैं और रह रहे हैं तो इसमें जो रहने वाले लोग भी और जो रख रहे हैं वो भी सारे लोगों से हो साथ में परिवार का बचाओ करेंगे और देंगे किसी के भी घर वे बाहर साय करके कोई रह रहा है तो। उसकी जनकारी परसासन को दिया जाना चाहिए खास करके पिछले दिनों कोरोना वायरस को लेकर जिस तरब से पूरे देश में महाल फैला हुआ है और खास करके जहार खेंड में दिनों दिन इसके मरीज की संख्या बढ़ रही है तो ऐसे में चाहे किसी की भी घर में कोई भी बाहर से वेक्तिरा रहा उसका पूरा का पूरा सुचना परसासन को देना चाहिए और अगर ऐसा वो नहीं करत लेकिन कुछ लोग फिर भी सरकार की ये महीम के बावजूद कुछ लोग इतने लापरवा हैं कि इसको ना मानते हुए कुछ रेंट में लख रहे हैं जो लोग एक साथ सामुई कीचन बना के रोज खाना खाने जा रहे हैं फिर वापिस एक जगा एक क्लस्टर बना के सो रह को धाने और चाहिए ये ये गली मुहले में ज़्यादा देका जा रहा है बड़े वाले रस्ते में जहां यह जिस जगह में पाया गया है अगर बगवान न करे वह कोरोणा पॉजिटिव मिले उनको हो लेकिन हो जाएगा राची से राकेश कुमार की रिपोर्ट नेशन 24 की ताजा खबर जानने के लिए सब्सकाइब करें लाइक करें शेर करें मैं आट्यूब चनल और बनेर हमानी उचनल नेशन 24 के साथ नमस्कार हुआ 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 है